गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आपका गद्य, हिंदी हिंदी गद्य साहित्य का विकास के विषय में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आपको बताने जा रहे हैं। और ये इसको मोटे तौर पर मोटी मोटी हेडिंग है। हिंदी गद्य का काल विभाजन। गद्य गरिमा आपकी पुस्तक का नाम है जिस पर आधारित है। काल का नाम और काल। पूर्व भारतेंदु युग अथवा हिंदी गद्य साहित्य का प्रारंभिक काल, जो शुरू होता है तेरहवीं शताब्दी के मध्य से सन 1870 ईस्वी तक रहा है। दूसरा आता है भारतेंदु युग, सन 1870 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक। तीसरा है द्विवेदी युग, जो 1900 से लेकर के सन 1919 ईस्वी तक का समय है। छायावादी युग, चौथा छाया, छायावादी युग सन 1919 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक। फिर पांचवा आता है छायावादोत्तर युग, जिसका समय है सन 1938 ईस्वी से आज तक, अर्थात वर्तमान समय तक। अब अगला उसमें है विधा की प्रथम रचना। विधा, रचना और रचनाकार, ये तीन कॉलम बनाए जाएँगे, जिसमें पहला है विधा के अंतर्गत लिखा जाएगा हिंदी की प्रथम कहानी। रचना है इंदुमती, रचनाकार है किशोरीलाल गोस्वामी। दूसरा हिंदी का प्रथम उपन्यास, रचना है परीक्षा गुरु, रचनाकार है लाला श्री निवास दास। तीसरा आता है हिंदी का प्रथम नाटक, रचना है उनकी नहुष, रचनाकार है गोपाल चंद्र गिरधर दास। चौथा आता है हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त, रचना रचना है सरयू पार की यात्रा, रचनाकार आते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। पांचवा खड़ी बोली हिंदी की प्रथम रचना, रचना है गोरा बादल की कथा, इसके रचनाकार है जटमल। छठा हिंदी का प्रथम पत्र, रचना है उदंत मार्तंड। रचनाकार है पंडित जुगल किशोर शुक्ल। ये तो विधा की प्रथम रचना हो गई। फिर आता है हिंदी साहित्य की प्रमुख पत्र पत्रिकाएँ, जिसमें आपको चार कॉलम बनाने होंगे। युग, दूसरा पत्र पत्रिका का नाम, तीसरा संपादक का नाम, चौथा प्रकाशन स्थान। युग पहला भारतेंदु युग। भारतेंदु युग पत्रिका का नाम, पत्र या पत्रिका का नाम हिंदी प्रदीप, दूसरा आनंद कादम्बिनी, तीसरा कवि वचन सुधा, चौथा ब्राह्मण। हिंदी प्रदीप के संपादक का नाम बालकृष्ण भट्ट। प्रकाशन स्थान है इलाहाबाद। आनंद कादम्बिनी के संपादक हैं बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन, जिसका प्रकाशन स्थान है मिर्जापुर। कवि वचन सुधा के संपादक का नाम है भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रकाशन स्थान काशी। चौथा ब्राह्मण, इनके संपा, संपादक है प्रताप नारायण मिश्र। प्रकाशन स्थान कानपुर है। ये तो भारतेंदु युग की बात हो गई। दूसरा है द्विवेदी युग, जिनमें पत्र पत्रिका पहला नंबर है सरस्वती। संपादक का नाम है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। प्रकाशन स्थान इलाहाबाद। दूसरा मर्यादा, संपादक का नाम कृष्णकांत मालवीय। प्रकाशन स्थान प्रयाग। तीसरा है इंदु। इंदु है पत्रिका, संपादक इनके हैं अंबिका प्रसाद गुप्त। प्रकाशन स्थान काशी। अब आता है तीसरा शुक्ल युग या छायावादी युग।
इसके अंतर्गत पहला हंस पत्रिका या पत्र के अंतर्गत हंस, संपादक का नाम है प्रेमचंद, प्रकाशन स्थान है बनारस। दूसरा कर्मवीर, इसके संपादक हैं माखनलाल चतुर्वेदी, प्रकाशन स्थान है जबलपुर। तीसरा साहित्य संदेश पत्रिका या पत्र के अंतर्गत, इसके संपादक हैं गुलाब राय, प्रकाशन स्थान है आगरा। चौथा है शुक्लोत्तर युग अथवा छायावादोत्तर युग। इसके अंतर्गत पहला पत्र या पत्रिका का नाम है धर्म युग। इनके, इसके संपादक हैं धर्मवीर भारती ऑब्लिक गणेश मंत्री। प्रकाशन स्थान है मुंबई। दूसरे नंबर पर कादम्बिनी, संपादक हैं इनके राजेंद्र अवस्थी, प्रकाशन स्थान है मुंबई। तीसरी पत्र पत्रिका सारिका है, जिसके संपादक कमलेश्वर ऑब्लिक अवध नारायण मुद्गल, जो दिल्ली से प्रकाशित है। ये तो हिंदी साहित्य की प्रमुख पत्र पत्रिकाएँ हुई। हिंदी गद्य साहित्य विकास के अंतर्गत सिर्फ इतना ही अभी रखेंगे। इसको आप लोग नोट करेंगे अपने रजिस्टर में, लिख कर लिख कर रखेंगे, इसको दिखाएंगे। अब आ जाइए आज प्रथम पाठ, गद्य गरिमा का प्रथम पाठ है, जो वासुदेव शरण अग्रवाल जिनके लेखक हैं, जिनका पाठ है राष्ट्र का स्वरूप, राष्ट्र का स्वरूप। वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म जो है 1904 ईस्वी में हुआ था, उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में। इनके माता पिता लखनऊ में ही रहते थे।
इन्होंने जो है, इनकी जो रचनाएँ हैं, पहली रचना है उनकी पृथ्वी पुत्र, दूसरी कल्पलता, तीसरा कला और संस्कृति, चौथा भारत की एकता, पांचवा कल्पवृक्ष, छठा वाग्धारा, ये सभी निबंध संग्रह। जायसीकृत पद्मावत की संजीवनी व्याख्या और बाण भट्ट के हर्षचरित का इन्होंने सांस्कृतिक अध्ययन प्रस्तुत किया है। इन्होंने प्राचीन महापुरुषों में श्री कृष्ण वाल्मीकि, मनु आदि का आधुनिक दृष्टिकोण से बुद्धि संगत चरित्र चित्रण भी प्रस्तुत किया है। अब प्रस्तुत जो निबंध आप पढ़ने जा रहे हैं, जिनका राष्ट्र का स्वरूप है जो, वो इनके पृथ्वी पुत्र नामक निबंध संग्रह से लिया गया है। इस निबंध में लेखक ने बताया है कि राष्ट्र का स्वरूप जो है तीन तत्वों से मिलकर बना है। ये तीन तत्व हैं पृथ्वी, जन और संस्कृति। पृथ्वी को माता के रूप में प्रस्तुत किया गया है और स्वयं को पुत्र रूप में। इसी से राष्ट्रीयता की भावना का उदय होता है। ये ये बात इस पाठ में बतलाई गई है। राष्ट्र के समग्र रूप में भूमि और जन का दृढ़ संबंध होना चाहिए। इसलिए दूसरे दूसरे पर जो है उन्होंने जन जन का संबंध बताया, भूमि के साथ जन का संबंध। और तीसरी आती है जहाँ भूमि और जन का संबंध है, उसके साथ साथ संस्कृति के विषय अर्थात संस्कृति भी उसके साथ जरूरी है। इस पर भी लेखक ने मार्मिक विचार प्रकट किए हैं। लेखक के अनुसार सहृदय व्यक्ति प्रत्येक संस्कृति के आनंद पक्ष को स्वीकार करता है और उसमें, उससे वो आनंदित हो उठता है। तो राष्ट्र का स्वरूप पहला इनका जो पाठ है उसमें देखिए, मैं पाठ पढ़ती हूँ और इसको ध्यान से सुनना और पढ़ना। भूमि भूमि पर बसने वाला जन और जन की संस्कृति, इन तीनों के सम्मिलित सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप बनता है।
भूमि का निर्माण देवों ने किया है, वह अनंत काल से है। उसके भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत रहना हमारा आवश्यक कर्तव्य है। भूमि के पार्थिव स्वरूप के प्रति हम जितने अधिक जागृत होंगे, उतनी ही हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी। ये पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की जननी है। जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं खड़ी, वह निर्मूल होती है। राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी, उतना ही राष्ट्रीय भावों का अंकुर पल्लवित होगा। इसलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की आद्योपांत जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को जानना, पहचानना आवश्यक धर्म है। इस कर्तव्य की पूर्ति सैकड़ों हज़ारों प्रकार से होनी चाहिए। पृथ्वी से जिस वस्तु का संबंध है, चाहे वो छोटी हो, चाहे वो बड़ी हो, उसका कुशल प्रश्न पूछने के लिए हमें कमर कसनी चाहिए। अर्थात उसे में, उसके, उसको बचाने की, पूरी तरह से उसको बचाने का प्रयास करना चाहिए। पृथ्वी का सांगोपांग अध्ययन जागरणशील राष्ट्र के लिए बहुत ही आनंदप्रद कर्तव्य माना जाता है। गाँवों और नगरों में सैकड़ों केंद्रों से प्रकार के अध्ययन का सूत्रपात करना आवश्यक है। पृथ्वी को माता इसीलिए कहते हैं क्योंकि उसी से हमें अन्न की प्राप्ति होती है। लेकिन क्या है, आज आज उसकी उपजाऊता को खम, उपजाऊ जो की शक्ति है उसको खत्म किया जा रहा है। पृथ्वी से पेड़ पौधे का जो उसको बिल्कुल पेड़ पौधों को जो की कटाई जो है वो पृथ्वी की उपजाऊ शक्ति को भी कम कर रही है। उस पर जो उदाहरण के लिए पृथ्वी की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाने वाले जैसे मेघ जो प्रतिवर्ष समय पर आकर अपने अमृत जल का सींचते हैं, हमारे अध्ययन की परिधि के अंतर्गत आने चाहिए। उन मेघ जलों से परिवर्धित प्रत्येक तृणलता और वनस्पति का सूक्ष्म परिचय प्राप्त करना हमारा कर्तव्य है।
इस प्रकार जब चारों ओर से हमारे ज्ञान के कपाट खुलेंगे, तब सैकड़ों वर्षों से शून्य और अंधकार से परे हुए जीवन के क्षेत्रों में नया उजाला दिखाई देगा। धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियाँ भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उससे कौन परिचित होना चाहेगा, ना होना चाहेगा, अर्थात सभी उससे परिचित होना चाहेंगे। धरती माता की कोख में अमूल्य निधियाँ भरी पड़ी हैं, जिनके कारण वो वसुंधरा कहलाती है। वसुंधरा का मतलब है वसु, वसु माने होता है धन, धरा माने पृथ्वी, जो धन की पृथ्वी है अर्थात खजाना है। धरती माता की कोख में अमूल्य निधियाँ भरी पड़ी हैं, इसलिए उसको जानना बहुत आवश्यक है। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है। दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल अत्यंत आवश्यक है। आर्थिक अभ्युदय के लिए, अभ्युदय का मतलब उन्नति के लिए, आर्थिक उन्नति के लिए इन सब की जांच पड़ताल अत्यंत आवश्यक है। पृथ्वी की गोद में जन्म लेने वाले जड़ पत्थर कुशल शिल्पियों ने शिल्पियों से संवारे जाने पर अत्यंत सौंदर्य के प्रतीक बन जाते हैं। कहने का तात्पर्य है, इस पृथ्वी की गोद में ही, अर्थात पृथ्वी, इस पृथ्वी में ही जो जड़ पत्थर होते हैं, निर्जीव होते हैं, उनको कुशल शिल्पीकार जो हैं लेकर के सुंदर सुंदर मूर्तियाँ बनाते हैं, उनको सुंदर सा आकार देते हैं और देखने में वो सुंदर लगने लगती हैं। वो वही पत्थर जो बिल्कुल जड़ थे, उसमें ऐसा लगता है एक सजीव सजीव शिल्पीकार जो है अपनी कला से उसको सजीव बना देता है। नाना भांति के अनगढ़ नग विंध्य की नदियों के प्रवाह में सूर्य की धूप से निकलते रहते हैं। उनको जब चतुर कारीगर पहलदार कटाव पर लाते हैं, तब उनके प्रत्येक घाट से नई शोभा और सुंदरता फूट पड़ती है।
वे अनमोल हो जाते हैं। देश के नर नारियों के रूप मंडन और सौंदर्य प्रसाधन में इन छोटे पत्थरों का भी सदा से ही कितना भाग रहा है, अतः हमें उनका ज्ञान होना भी आवश्यक है। कहने का तात्पर्य है कि ये पृथ्वी को माता का रूप क्यों दिया गया है? क्योंकि इसमें संपूर्ण खजाना भरा हुआ है और निर्जीव से निर्जीव वस्तु को भी कुशल कारीगर जो है उसको सौंदर्य के रूप में बदल देता है, जो हमारे आपके लिए आकर्षण का केंद्र हो जाता है, जिसको देख करके हम झूम उठते हैं। जब उसकी जो पत्थर निर्जीव है और वो मूर्ति के रूप में साकार हो जाता है, ऐसा लगता है कि वो सजीव बन हो गया है। ये सब पृथ्वी माता की ही then है। इससे रूप, इससे हम नर नारियों के रूप मंडन अर्थात सौंदर्य का ये साधन भी इसी से प्राप्त होता है। पृथ्वी और आकाश के अंतराल में जो कुछ सामग्री भरी है, पृथ्वी के चारों ओर फैले हुए गंभीर सागर में जो जलचर एवं रत्नों की राशियाँ हैं, उन सब के प्रति चेतना और स्वागत के नए भाव राष्ट्र में फैलने चाहिए। राष्ट्र के नवयुवकों के हृदय में उन सबके प्रति जिज्ञासा की नई किरणें जब तक नहीं फूटती, तब तक हम सोए हुए के समान हैं। यहाँ पे कवि ये कहना चाह रहा है, ये बताना चाहता है कि हमें पृथ्वी, सागर, जितना कुछ है ये, इस, इसमें रत्नों का ये खान भरा हुआ है। इसके विषय में जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। कहाँ से क्या उत्पन्न होता है, कहाँ से क्या मिलता है, सागर से हमको क्या प्राप्त होता है, पृथ्वी से हमको क्या प्राप्त होता है। हम उसका उपभोग तो करते हैं उससे मिली हुई चीज़ों का, मगर उस ये जानते नहीं कि कहाँ से प्राप्त होता है। तो ये जानना हम सबका कर्तव्य है, जानना जरूरी है हमारे लिए।
विज्ञान और उद्यम दोनों को मिलाकर राष्ट्र के भौतिक स्वरूप का एक नया ठाट खड़ा करना है। यह कार्य प्रसन्नता, उत्साह और अथक परिश्रम के द्वारा नित्य आगे बढ़ना, बढ़ाना चाहिए। विज्ञान और उद्यम दोनों को मिलाकर राष्ट्र के भौतिक स्वरूप का एक नया ठाट खड़ा करना है। यह कार्य प्रसन्नता, उत्साह और अथक परिश्रम के द्वारा नित्य आगे बढ़ाना चाहिए। अर्थात इन दोनों का, दोनों को साथ लेकर के विज्ञान और उद्यम, उद्यम माने परिश्रम, जो साहस और उत्साह के साथ ही हो सकता है संभव। इसी के द्वारा ही हम विज्ञान की भी उन्नति कर सकते हैं। हमारा ये ध्येय हो कि राष्ट्र में जितने हाथ हैं उनमें से कोई भी इस कार्य में भाग लिए बिना रीता न रहे, रीता मने खाली न रहे, अर्थात सबको मिलकर करना पड़ेगा, तभी राष्ट्र की उन्नति संभव है। तभी मातृभूमि की पुष्कल समृद्धि और समग्र रूप मंडन प्राप्त किया जा सकता है। ये कहा, ये तो पहला राष्ट्र के स्वरूप का पहला पहला नंबर है जिसमें भूमि को बताया गया है, भूमि के महत्व को बताया गया है, पृथ्वी के महत्व को बताया गया है और क्या-क्या मिलता है, ये सब कुछ इसके इसमें बताया गया। आज का पाठ बस इतना पढ़िएगा आप लोग और इसको ध्यान से पढ़ना, इससे और जो है कल इसके, इससे संबंधित पैराग्राफ बताएंगे जिसमें क्वेश्चन आंसर बताएंगे, जिसकी व्याख्या लिखना होगा और क्वेश्चन आंसर लिखने होंगे। धन्यवाद बच्चों।